यह हमारी GSK class 1 है और यह demo के रूप में आपको YouTube पर भी provide कराई जाएगी और अगर आप इस batch में admission लेना चाहते हो तो link description में दिये हुए है वहाँ से जाकर के हमारे application को download करके आप वहाँ से admission ले सकते हैं इस batch का नाम है अन्तिम परहार batch ठीक है और इसके साथ में आपको जो हमारा old batch था वो भी free of cost provide कराया जा रहा है ठीक है तो दोनों combo batch है मात्र 399 rupees ही हमने price रखा हुआ है यह price हमने नहीं बढ़ाया ठीक है यह starting में offer price था बट यह बाद में हमने नहीं बढ़ाया query के चलते students की ठी ठीक है तो यह cable हमने 399 में ही रखा है और आपको बता देता हूँ English मैं इसमें खुद कराऊंगा सारी चीजे आप introduction video देख सकते हो क्या क्या slivers किस तरह से कराया जाएगा दूसरी चीज जो आपके reasoning वाले sir है वो already steno है ठीक है GS वाले sir है अभी GS वाले sir कुछ दिनों के बाद class लेंगे थोड़ा वो अभी busy है क्योंकि अभी उन्होंने नहीं जोइनिंग की है वो भी already steno है ठीक है high coat steno में वो already job कर रहे हैं और साथ में 2022 में selected भी है SSC steno में तो दोनों आपके steno grafer के teacher है और lady मैं भी 4 साल से मुझे job करते हुए हो गए 4 साल हो गए ठीक है complete railway में job करता ह तो सारे selected teacher है सफल है सफल था दिलाएंगे ठीक है सफल है सारे के सारे और सफल था दिलाएंगे आपको भी तो ये हमारा जो है purpose है target है इसी को हमें पूरा करना है ठीक है तो आप इस batch को join कर सकते हो चलिए अब आते हैं इस class पर और सबसे पहले हम static gk start कर रहे हैं इसमें काफ है मैं इसमें question को बताऊंगा ये 2018 से लेकर के 2023 तक जो exam होए उन question को हम cover करने वाले हैं तो आपको क्या करना है ये PDF आपको मिल जाएगी इस class के साथ ही लेकिन साथ में आप क्या कर सकते हो अपने short notes बना सकते हो जैसे question आएगा पूरा question नहीं लिखना आपको एक question को समझने के लिए कोई भी दो चार वर्ड लिख लेने उसी से related जो extra जानकारी में दूंगा वह आप उसमें note कर लेंगे clear तो इस तरह से आप कर सकते हो बहुत जादा आपके लिए useful रहेगा clear revision करने में भी आसानी रहेगी PDF से थोड़ा सा जो है PDF से भी कर सकते हैं but थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा PDF से जितना जादा आप notes बना करके उसको revision करोगे और notes बनाओगे तो आपको अच्छे सारी चीज़े साथ साथ में याद होती रहेगी तो आप class को start करें बाकी details मैंने आपको बता दिये सारी चीज़े आपको description में मिल जाएगी आप check कर सकते हो अब बढ़ते हैं आगे यह हमारी GS की class 1 है और आगे बढ़ते हैं चलिए यह पहला question है इस तरह से आपको question मिलेंगे साथ में सब चीज लिखी होई होगी कब किस shift में यह question और किस exam में questions पूछा गया है जैसे पहला question है आपका निमलिकित में से कौन सी लौक नरतिय शहली गुजरात राज् से सम्मनित नहीं है यह आपसे पूछा है which of the following four dance forms does not belong belong to the state of गुजरात किस कौन सा निरतिय यहां पर गुजरात से related नहीं है गर्वा गुजरात का है आप सब जानते हैं गर्वा कहा का है गुजरात का famous लोक नरतिय डांडिया यह भी गुजरात का है बहुत famous लोक नरतिय बि बिंचुडो भी आपका गुजरात का ही है बिंचुडो भी कहा का है गुजरात का लेकिन विदीशिया की अगर बात करे तो यह कहां का है बिहार का लोक नरतिय तो यह बिहार का लोक नरतिय है बिहार के लोक नरतियों की अगर बात करे बहुत सारे लोक नरतिय है बिहार के ह जैसे आपका एक लोगन्यत्य है जुम्री ये भी बिहार का है आज कल इसी तरह के questions आते हैं आप बोलते हो ना कि questions कहां से आ रहे स्टेटिक जीएगे ये सारे repeated questions होते हैं आप प्रिवेशर के जो TCS ने जब से एक्जाम लेना start किया तब से आप 2023 तक के सारे question पढ़ लो बार बार पढ़ लो इनी को पढ़ो यहीं से आपको maximum question मिलेंगे ठीक है तो यह जैसे आजकल जो normal question नहीं नहीं पूछते मतलब जो पहले पूछता था के डांडिया कहां का है गर्वा कहां का है है ना कथकली कहां का निरत्य वैसे नहीं पूछता ठीक है मोहनिये टम कहां का यह नहीं पूछता आजकल थोड़ा सा अगर इंस related question पूछेगा जो easy होते हैं तो details में पूछेगा या फ लेकिन फिर मैं दुआरा से बोल रहा हूं Lucian की book पढ़ना बहुत जरूरी है आप साथ में Lucian की book पढ़ो एक वो base है GS का आप उसको अच्छे से पढ़ो उसके बिना आप जो है Lucian की book सबसे best है ठीक है उसको पढ़ना है उसके साथ साथ आप कोई चीजे करनी है तो तब score हो जाएगा GS के अंदर या फिर जो आप book follow कर रहे हो GS के लिए वो आप पढ़ो मतलग कहने गए कि theory वाली book आपको जरूर पढ़नी है बहां से base clear होता है ठीक है और base clear होगा तो आप आगे की जो एक्सा चीजे है जो थोड़ी से अलग हटके भी है तो वो भी आप कर सकते हो चलिए बिहार के हम बात कर रहे थे जैसे जुम्री हो गया एक है जटा जटिन ये आपने सुना होगा जटा जटिन ये भी आपका बिहार का लोकन रतिय है बिहार का ये ठीक है कजरी हो गया कजरी ये भी बिहार का है हाना और समा समा हो गया हाना समा हो गया या जुम्री हो यह सारे के सारे कहां के हैं बिहार के लोकनतिय है यह जुम्री जुम्री मैंने यहां पर लिख दिया उलड़ी जटा जटिन कजरी समा जुम्री यह फिर बिदेशिया यहां पर इसको एड़ कर देते हैं बिदेशिया तो यह सारे के सारे जो हैं आपके बिहार के ही लोकनतिय है इस तरह से आप याद रखो गुजरात का मैंने यहाँ पर तीन लोगनरत्य बता दिये गर्बा, डांडिया, बिंचुडो यह गुजरात का है और भी इसमें एट कर सकते हैं जैसे मैं इसको दुवारा से लिख देता हूँ गर्बा, डांडिया बिंचुडो यहाँ पर लिखा हूँ यह सारे के सारे कहां के हैं गुजरात के ही है तो इस तरह से आपको जो है यह देखिए अप कैसे नोट्स बनाओगे आप नोट्स बनाओगे तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा कैसे बनाने हैं जैसे यह आपके सामने कुशन लिखा हुआ है तो आपको डिरेक्टली क्या लिखना है गुजरात लिखना है उसके सारे के सारे लोगनित्य लिख लेने है गुजरात के साथ में आप गर्वा डांडिया भैवाई टिप पानी यह लिख लेना है बस गुजरात के लोगनित्य करके यह आपने लिखना है question number 1 डालके उसके बाद बिहार के point बनाके डालो दूसरा आप बिहार के लोकनत्य में लिखोगे जुमरी, जटा, जटिन कजरी, समा, जुमरी बिदेशिया ये लिख लेना बस इतना सा करना है पूरा question नहीं लिखना आपको बस ये जो question number next लोक निरत्य तरंग मेल ने मिलकित में इसे किस राज्य से संबंदित है लोक निरत्य तरंग मेल किस राज्य से संबंदित है इसका अंसर हो जाएगा option A गोवा से संबंदित है लोक निरत्य तरंग मेल तो गोवा का यहाँ पर जिक्र हुआ है गोवा का यहाँ पर जिक्र हुआ है तो गोवा की अगर बात करे गोवा में भी बहुत सारे लोक नरत्य आपके हैं जो की एक्जाम में पूछ ले जाते हैं जैसे आप पर आप एक लिखोगे ढालो यह भी गोवा का है और आप लिखोगे कोरे हिंडो ये भी आपका लोकनरत्य कहां का है गोवा का है या फिर फुगडी देखनी ये भी लोकनरत्य का नाम है फुगडी ये भी आपका लोकनरत्य का नाम है कहां का है गोवा का लोकनरत्य है ठीक है लैंप डांस यह हो गया Lamp Dance यह भी कहाँ पर होता है गोवा में होता है यह benefit होता है आपका रॉमट रॉमट ठीक है यह भी कहाँ कहा है आपका गोवा का लोकनतीय रणमाले इसको अच्छे से याद रखोगे रणमाले यह भी गोवा का है मूसल मूसल ये भी क्या है गोवा का है तो सारे के सारे गोवा के ही लोक नत्य है धालो, कौरे हिंडो, देखनी, फुगडी, लैंप, डांस, रोमट, रनमाले हना रनमाले हो गया और मूसल हो गया क्लियर ये सारे के सारे कहां के है गोवा के ही लोक नत्य है clear इतनी बाते आपको याद रखनी है और तरंग मेल ये आपको बताई दिया है कि तरंग मेल जो है ये भी कहा का है यहाँ पर लिख लेते हैं इसको कहा का है गोवा का लोक नत्य है और ये जो है दस हेरा और होली के दोरान किया जाता है किया जाने वाला लोक नरत्य है ओके चलिए आगे बढ़ते हैं ये रहा question next निमलिकित में से कौन सी नरत्य सहली अरुनाचल राज्य से संबंदित है तो अरुनाचल राज्य से संबंदित है इसका option C हो जाएगा बुईया ठीक है तो इसका ये जो बुईया नरत्य शहली है वो कहां से संबंदित है आरुनाचल परदेश से clear तो ये आपको याद रखना है बस इतना काफी है जैसे गरवा गुजरात का है अभी मैंने आपको बताया था इसके बारे में भी आप थोड़ा सा लिख लेंगे अना गरवा कहां का हो गया गुजरात का गुजरात में गरवा डांडिया ये तो फेमस है बिंचुड़व मैंने भी बताया आपको अना ये और जो सारे के सारे जो बताये है उसको आप एक बार याद कर लेंगे ठीक है पावरिया या पवारिया ठीक है ये कहां का है बिहार का लोक नत्य है तो बिहार में इसको एड़ कर लेंगे धमान की बात कर रहा धमन की तो हिमाचल प्रदेस का है हिमाचल प्रदेस बस इतना point आप याद करोगे बहुत ज़्यादा भी details में नहीं लिखेंगे ताकि आपको याद ना रहे फिर confused हो जाओ इतना सारा सारा थोड़ा थोड़ा करके भी लिखेंगे तो तेर देरे बार बार रिपीट होते रहेंगे तो आपको याद हो जाएंगे है ना चलिए तो यह point आप add कर लोगे अपनी notebook में आगे बड़े यह रहा question number next कुछी पुड़ी सास्त्रे नरत्य किस प्रकार के संगीत से संबन्दित है ध्यान से समझोगे किस प्रकार के संगीत से related है संगीत पूछा यहाँ पर तो यह हो जाएगा आपका करनाटक संगीत option C is the right answer question 4 का हो जाएगा करनाटक संगीत कुछी पुड़ी जो सास्त्रे नरत्य है वो किस संगीत से related है हालांकि यह कहां का है आंधर प्रदेश का है कुछी पुड़ी कहां का है आंधर प्रदेश का है लोक नरत्य है लेकिन अगर संगीत की बात करे तो यह करनाटक संगीत से संबन्दित है यह हो जाएगा आंसर और भी बहुत सारे लोक नरत्य है जैसे आपने ये देखा होगा भरतना टयम भरतना टयम हना या फिर कथकली कथकली भरतना टयम कथकली या मोहिनी अटम मोहिनी अटम मोहिनी अटम ये सारे के सारे जो निरत्य है तीनों बहुत फिरमस निरत्य है जैसे भरतना टयम तमि कोहिन एक्टम केरल का है लेकिन संगीत की बात करें तो ये भी करनाटक संगीत से संबंदित है ठीक है करनाटक संगीत से संगीत से रेलेटिड यह तीनों लौक नतिये मनिपुरीOne लौक नतिये मनिपुरी मनिपुरी कीस संगीत से भक्ती संगीत मनिपुरी लौक नरत्य यह ठीक है और आपका सत्य एक right लोग नरत्य एक्जाम में पूछा हुआ है हिस्एज संगीत से related है यह पूछा गया वैसे question में कि असम से related संगीत जो है नरत्य कोन सा है सत्रिया है clear इतना पूछा गया है लेकिन आप इसका जो संगीत है वो भी not कर लेंगे बौरगीत संगीत बौरगीत संगीत से related है ठीक है सम्मंदित है ठीक है दो यहाँ पर रहे दिखी कजरी यह कजरी है कजरी कजरी और चैती उत्तर प्रदेश से सम्मंदित निरत्य है उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के लोक निरत्य है कजरी और आपका चैती यूपी में चैती मिला लगता है यूपी में अगर UP से belong करता हूँ आपको पता हूँ चैती मिला लगता है और जहां पर मैं रहता हूँ यहां पर भी चैती मिला लगता है बहुत बड़ा मिला ठीक है एक महीने तक चलता है वो कम से कम तो चैती मिला है ना चैती जो है आपका उत्तर प्रदेश यानि UP से related हो गया चैती और कजरी ओके तो यह पॉइंट आपको याद रखने है और इसमें ज्यादा एड़ नहीं करेंगे चीजे इतनी बातें आपको याद रखने है ठीक है चलिए आगे बढ़ें यह रहा question next निमलिकित में से कौन सी भारतिय शास्त्रे निर्ते रूप में पात्रों को परतीक के रूप में प्रस्तुत करने के लिए उनके चेहरों पर बिविन रंगों का उप्यो किया जाता है कि सास्त्रे निर्त्य में किया जाता है इसा English में आप पढ़ लोगे ठीक है Which of the following India classical dance form Uses various colors on face To symbolize The characters इसमें आपको बताना है कि इसमें से कमौंसा ऐसा है जिसमें मतलब मुखोटे एक तरीकी से कह सकते हैं मुखोटे का Use किया जाता है मुखोटे का Use किया जाता है तो ये होता है आपका कत्कली निरत्य में क्या होता है कत्कली निरत्य में बस इतना ही आपको याद रखना है ठीक है आगे देखते है Question next है निमलिकित में से कौन निमलिकित में से किस निरत्य शैली का उलेक विये वहार माला नामक प्राचीन गरंत में मिलता है तो कौन सा मिलता है मोहिनी अट्टम किस में मोहिनी अट्टम में ये मिलता है तो इसका अंसर हो जाएगा मोहिनी अट्टम और ये कहां का है केरल का केरल का लोक नरतिय है मोहिनी अट्टम ठीक है यह आपको याद रखना है और एक चीज और याद रखेंगे एक्जाम में पूछा भी हुआ है कि जो मौहिनी इसमें नाम है लिखा हुआ यह जो मौहिनी जो है यह जो थे विश्णू यह जो थे भगवान विश्णू के अवतार थे अवतार थे तो भगवान विश्णू से रिलेटेट थे मौहिनी तो यह भी एक्जाम में पूछा गया प्रशन है चीक है तो यह आपको याद रखना है चलिए आगे बढ़ते हैं यह रहा आपके सामने कुष्ट नेक्स्ट जागोई और चोलम के सास्त्रे नत्य के दो मुख् क्या भाग है यह हो जाएंगे मनिपुरी सास्त्रे निरत्य किसके मनिपुरी सास्त्रे निरत्य के भाग है यह ठीक है बाकी और भी इनमें भी नौट मैं करवा सकता हूं लेकिन बहुत ज्यादा हो जाएगा ठीक है यह इस तरह से कुश्यन जो है आपका थोड़े अजीव नाम है ना जैसे बारत नाट टैम के अगर बात करें या थोड़ा वह तो आप लिखी लीजिए ठीक है इसको भी कि यह हो गया मणीपुर का तो हो गया जागोई चॉलॉम यह आपके मणीपुरी सास्त्रिय निरत्य से है है ना कि और इसमें चलिए इसमें अभी और कुछ एड़िय नहीं कर रहें है आगे बढ़ती है ठीक है आगे बढ़ते है यह रा क्वेश्ट नेक्स्ट निमलिकित में से कौन सा ओडीसा का एक प्रसिद्ध लोक-नगतिय ह्य्यय।क कौन सा ओडीसा का एक लोगतिय है और और भी स्टेट में होता है यह जैसे आपका पश्ची मंगाल हो गया बिहार जारकंड आंदर प्रदेश छतिस गड़ हना इनके यहां पर भी जो है रंगबती लोक्रतिय प्रसिद्ध है लेकिन सबसे जादा जो है उड़िसा में है या इस ऑप्शन के इसाप से यह आंसर ह हो जाएगा आपका रंगबती क्लियर और घूमर राजस्थान का है राजस्थान की घूमर होग गया और कालवे लिया अग्जाम में पूछा था सटैनों के एक्साम में आये था पिछली बार काल बेलिया लोक नत्य कहां से रिलेटेड है राजस्थान से तो यह सीधा सीधा कुश्चन आये था आपका इसी तरीके से जो कुश्चन फसते हैं तो आपको अच्छे से याद करना है और बिरहा की बात करें तो यह हो जाएगा आपका बिह बाहर से रिलेटेड है और बिहार के मैंने पीछे लोक नत्य लिखवाए तो इसको आप यहाँ पर द्वारा से भी लिख सकते हो राजस्थान के आप द्वारा से लिख सकते हो जैका घुमर काल बेलिया जैसे उडिशा की और लोक नत्य आप एड़ गर सकते हो जो भी आपक में ये उडिशा का लोकनत्य है या दल खाई एक है दल खाई दल खाई भी उडिशा का ही है है ना कर्मा कर्मा नाच कर्मा नाच भी कहां का है आपका उडिशा का ही है ठीक है जुमेर एक है जुमेर ये भी उडिशा का है एक और लिखोगे किसावादी किसाबादी ये भी आपको लिख लेने हैं आपके उडिशा के लोक नरत्य है चलिए आगे बढ़ते हैं कुश्चन नंबर नेक्स्ट यह रहा कुश्चन नेक्स्ट नूपा नरत्य किस भारत्य राज्य से संबंदित है तो नूपा आपका हो जाएगा मनीपुर से रिलेटेड कहां से रिलेटेड मनीपुर से ठीक है तो मनीपुर से रिलेटेड हो गया आपका यह नूपा नरत्य है मनीपुर के और कौन-कौन से नरत्य है जैसे यह लिखा हुआ है नूपा नरत्य है हना या और भी लिख सकते हो आप यहां पर एक है ठांगता ठांगता ठीक है या फिर लाई-हरोबा लाई-हरोबा ये भी मनिपूर का है आपका और मनिपूरी मनिपूरी तो famous आप इससे तो इसमी कन分享 ही नहीं है मनिपूर का मनिपूरी और अम्ला पूंग चॉलंग एक लिखेंगे पुंग चॉलॉम ये भी मनीपुर से रिलेटेड है ओके बस इतने याद रखने है एक और लिख लीजे यहाँ पर रोखत ये भी कहां का है मनीपुर का तो ये आपको याद रखने है तमिल नाडू की अगर बात करें तो जैसे करगाम ये कहां का है तमिल नाडू का कोलाटम कहां का है कवाडी कैवाडी कहां का है आपका तमिल नाडू का और बाकी तमिल नाडू का भरतनाट तयम हो गया वो सास्त्रे नरती है भरतनाट तो वो भी आपको याद रखना है और आप लिख सकते हो तो करनाटक के लोग नर्तियां आप लिख सकते हो यहां पर चलिए मैं एड कर देता हूं यहां पर करनाटक ऑप्शन में दिये हुए ना तमिल नाडू करनाटक जारकन तो ऐसी इसी तरहीकी से थोड़ा-थोड़ा करके लिख लेंगे करनाटक के जैसे यक्षगान यक्षगान हो गया करनाटक से रिलेटेड है हुट्टारी यह भी कहां का है इसमें आधर टैवर जोड़ेंगे हुट्टारी कहां का है आपका करनाटक का कुनिथा कुनिथा करनाटक का या फिर करगा करगा भी करनाटक का ही है ठीक है तो यह सारे के सारे आप एड़ गर लोगे चलिए आगे बढ़ें अब ओकी आगे बढ़ते हैं कोशन नंबर नेक्स्ट किस भारतिय सास निर्थे शैली के एकल कलाकार दुवारा बिभिन भुमिकाओ का निर्वाह किया जाता है जिसे एक आहर्य कहते हैं तो इस question का answer हो जाएगा भरतना टेम clear एक आहर्य बोलते हैं उसको भरतना टेम चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें इतनी बाते याद रखोगे question next है निमलिकित में से कौन सा निरत्य शैली हिमाचल प्रदेश राज्ये से संबंदित है तो हिमाचल प्रदेश से कौन सी निरत्य शैली संबंदित है धमन हो जाएगा answer क्या हो जाएगा धमन साइद मैंने अभी पीछे भी लिखवाय था हिमाचल प्रदेश से related है ना कुछ लिखवाय था साइद हाँ लिखवाय था मैंने पीछे हिमाचल प्रदेश देखे सीधा सीधा question आ गिया पीछे कराया था मैंने यह question आपका exam में आ चुका है और इस से related और क्या लिख सकते हो ये ये भी कई बार exam में आ चुका है रऊफ लोक नत्ये रऊफ जो है वो जम्मु कस्मीर का है जम्मु जम्मु कस्मीर का ठीक है रऊफ लोक नत्ये हाना ये हो गया जम्मु कस्मीर का कोली अभी मैंने लिखवाय था आपका कहा का है गोवा का लोक नत्ये है फागवा की बात करें तो फागवा आपका जहारकंड का हो जाएगा जहारकंड का ठीक है जहारकंड ओके तो फागवा कहां का हो गया जहारकंड का बस इतनी बातें आप याद रखोगी इसमें आगे बढ़ते हैं Question number next यह रहा बोरगीत बोरगीत एक संगीत रचना का प्रयोग भारत में निमलेकित में से किस सास्त्री निरत्य में किया जाता है तो बोरगीत का यूज कहां किस सास्त्री निरत्य में किया जाता है सत्रिया और यह मैंने आपको कराया था कहां का है असम का असम का लोक नत्य है, सत्रिया, मनिपुरी, मनिपुर का है, अभी मैंने बताया था, मनिपुर का है, कथक कहा का है, उत्तर प्रदेश का, अभी बताया था आपको उत्तर प्रदेश, कथक, अना भरत नाट्यम कहा है, सास्त्र नत्य है, यह आपका, तमिल नाडू, तमिल नाड ठीक है तमिल नाडु का है भरत नाड टेम तो ये बातें आपको याद रखनी है चलिए आगे बढ़ते हैं question next है चक्री नामक पारंपरिक लोक नत्य किस जनजाती की महिलाए करती है चक्री नामक लोक नत्य चलिए चक्री नामक लोक नत्य जो है ये करते है जन जाती आपकी कंजर जन जाती ठीक है ये कहां की राजस्थान में ज़्यादा पाई जाती है राजस्थान में ये जाती ठीक है तो इसकांसर हो जाएगा option B चलिए और ठीक है चलिए आगे बढ़ते है question number next ये है आपका कुछी पुड़ी नरती है सैली की उत्पत्ती भारत के निमलिकित में से किस राज्जी में हुई तो कुछी पुड़ी कहां का लोक नरती है सबको पताए आंदर प्रदेश तो आंदर प्रदेश is the right answer तो इसका answer हो जाएगा option D आंदर प्रदेश ठीक है चलिए आ अभी केरल का मैंने काफी सारे आपको बताए थे कथकली बगएरा कथकली है ना कथकली मोहिनी अट्टम मोहिनी अट्टम तो ये famous है केरल का उत्तर प्रदेश कथक अभी लिखवाय था मैंने आपको ये सारे के सारे आप याद रखोगे चलिए आगे बढ़ते हैं question next है निमलिकित में से कौन सा लोक नरत्य मिजोरम राज्य से सम्बंदित नहीं है मुंडारी ये सम्बंदित नहीं है कहां से मिजोरम से बाकी जंग तालम चेराव ये सारे के सारे आपके मिजोरम से related है मिजोरम से related है लेकिन मुंडारी आपका मिजोरम से related नहीं है और ये मुंडा जंगाती के द्वारा किया जाता है मुंडा जंगाती के द्वारा और कहां का है ये लोक नरत्य आपका मुंडारी कहां का लोक नरत्य है उडिसा और जार खंड का कहां का है ओड़ीसा और जारखंड ठीक है तो यह आप याद रखोगे आगे वड़ते हैं लोक नरत्य होजागिरी की उत्पत्ति और इसका सम्मंद भारत के किस भाग से है होजागिरी का जो संबंद है वो भारत के किस भाग से है तो ये हो जाएगा आपका उत्तर पूर्व इतना याद रखो इसमें चलिए आगे बढ़ते हैं ये रहा कुश्ण नेक्स्ट मोहिनी अटम किस हिंदू देवता से संबंदित है अभी मैंने आपको बताया था मोहिनी का मतलब पीछे तो किस से रिलेटेड था वो विश्णू भगवान विश्णू से रिलेटेड थे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा वर्डी यह भी किसिना किसी चीज़से रिलेटेड है तो में एक बार सब को लिखवा देता हूं यहां पर हो सकता है कुश्य न आ जाए जैसे आपका मणी पुरी हो गया मणी पुरी हो गया या फिन कि आपका भरात नें हो गय सकता है ऋबरेत नेंटल में यह हो गया आपका या फिर ओडिसी हो गया ओडिसी ओडिसा मतलब ओडिसी ओडिसा का जो लोगनत्य है ओडिसी हो गया ठीक है मनीपुरी मनीपुरी हो गया आपका या फिर जैसे आपका कथक हुआ कथक हना कुचीपुरी हुआ आपका कुछी पूरी तो ये भी किसी ना किसी से सम्मंदित है किस किस से रिलेटेड है जैसे मनिपूर की बात करे मनिपूरी की तो ये राधा क्रश्ण राधा क्रश्ण की प्रेम कहानी से रिलेटेड है भरत ना टैम की बात करे तो ये शिव से रिलेटेड है ना, ओडिसी की बात करें तो ये सिब और सूर्य है, भगवान सिब और सूर्य से सम्मंदित है, मनिपुरी, मनिपुरी का तो मैंने लिखवा दिया, राधा क्रश्न के प्रेम से, राधा क्रश्न के प्रेम से सम्मंदित है, प्रेम कहानियों से, मनिपुरी, और कथक की बात करे तो देवी देपताओं के बारे में नैतिक कहानिया नैतिक कहानिया चीक है देवी देपताओं के बारे में देवी देपताओं से संबंदित नैतिक कहानिया कुछी पुरी की बात करें तो ये भी भगवान करस्ण से रिलेटेड है और अभी ये जो तो आपका मोहिनिय अटम है विश्रु भगवान से रिलेटेड है ठीक है यह आपको याद रखने है चलिए question number next पर आते है यह रहा question number next एक सिकिंड ओके निमलेकित में से किस जनजाती दुआरा देवी सरस्वती की पूजा करने के लिए घोमर नत्यसली को विक्सित किया गया तो किस जनजाती दुआरा यह किया गया था यह आपसे पूछा गया है तो भील जनजाती राजस्थान में जो है होता है ना घुमर नरत्य राजस्थान से रिलेटेड है और राजस्थान में ही भील जनजाती पाई जाती है ठीक है यह जनजाती राजस्थान से ही रिलेटे नेक्स्ट नेमिलिकित में से कौन सा मुख्यताल वादी यंत्र है जिसका उपयोग मौहिनी अटम नरतिय के प्रदस्र में किया जाता है तो मौहिनी अटम में अड़का का प्रियोग किया जाता है option b is the right answer is question का एड़क का clear चलिए इसमें इतना ही काफी है आगे बढ़ते हैं question number next यह रहा question number आपके सामने निमिलिकित में से किस सास्तरी नरतिय को कथा वाचको का नरतिय कहा जाता है किसको कहा जाता है कथा वाचको का नरतिय अभी मैंने बताया था कथक में कहानिया सुनाई जाती कथा यह सुनाई जाती है ठीक है तो यह हो जाएगा और यह उत्तर परदेश से related है कहां से यूप पूरी अभी आयता आंधर प्रदेश आंधर प्रदेश से संबंदित है ओडिसी जो है ओडिसा से संबंदित है ठीक है यह तो आपको याद ही है ओक है कि चलिए आगे बढ़ते हैं कौन सा लोक नरत्य देवी दुरगा और मही सासूर के बीच करत्रिम युद को दरसाता है तो कौन सा नरत्य है ओप्शन डी इस दा राइट आंसर हना डांडिया रास नरत्य यह हो जाएगा और कहां का है डांडिया गुजरात का कहां का है गुजरात का डांडिया नरत्य तो कन्फ्यूज मत हो जाना कहां का है यह गुजरात का ही है आपको याद रखना है और गुजरात के बहुत सारे जैसे गर्बा अभी मैंने आपको बताया था बिंच छुड़ो बिंच छुड़ो या फिर और भी है गुजरात के तिप पानी एक बताया था है बोस सारे आप इसको रिवाइस कर लेंगे दुबारा से और बात करे게요 जैसे भआंगड़ा पंजाब का है का का है पंजाब का लोकनत्य है उसके बाद रास लीला उत्तर प्रदेश हैं उत्तर प्रदेश से सम्मंधित लोकनत्य है काल بے لیا एक्जाम में आया हुआ है कुश्शन काल बेलिया राजस्थान का से है राजस्थान से समबन दित है तो ऑॉप्शन ये सारे के सारे आप याद रखोगे ठीक है इसका तो आइन सर ऑप्शन डी हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं कुश्चन है आपके सामने निमलिकित में से कौन सी नत्य सहली बिहू नत्य से प्रभावित है तो बिहू कहां का है असम का है आप लोजिक लगा के भी कर सकते हो बिहू कहां का है असम का है कहां का लोक नत्य है असम का तो असम की अभी मैंने आपको बताए था कौन सी यह सत्र पडिर्या जो नरत्य है आपका ये भी कहा का है असम का है कहा का असम का ठीक है बाकि मनिपूरी मनिपूर का कथक उत्र प्रदेश का कुछी पूरी आंदर प्रदेश का तो ये मैं आपको बता ही चुका हूँ चले आगे बढ़ते हैं question number next question number next अच्छे यहां पर आपको बताना है क्या आएगा एक पारम पर एक आदिवासी नरत्य है जो मुख्य रूप से ज्ञारखंड की महिलाओ द्वारा खेती के मौसम में किया जाता है खेती के मौसम में किया जाता है इसका अंसर देंगी क्या रहेगा तो यह हो जाएगा आपका जूमर नरत्य है खेती से रेलेटेड है जूमर नरत्य है और यह कहां पर किया जाता है जारखंड में भी किया जाता है ठीक है तो जूमर नरत्य है ठीक है यह इसका अंसर हो जाएगा और यह हो जाएगा कुडमी समुदाई के द्वारा ठीक है यह किया जाता है जूमर लोक नरती है चीक है चलिए आगे बढ़ते हैं क्विश्चिन नंबर नेक्स्ट ये रहा आपके सामने निमलिकित में से कौन सा सरद रीतु के दोरान बगनियो यानि चाय के बगानों में काम करने वाले लोगों दोरा किये जाने वाला असम के सबसे परसिद नरत्यों में से एक है इसका अंसर क्या रहेगा ये भी हाजाएगा जूमर नरत्य तो असम में भी किया जाता है अभी देखे पीछे आया था जारखंड का जारखंड में भी होता है कोडमी समूदाई के दोरा किया जाता ह अना कोडमी समुदाई के दुआरा कहां पर जार खंड में और ये आपका चाय बगानों में काम करने वाले लोगों के दुआरा भी किया जाता है कहां पर असम्मे किया जाता है ठीक है और जूमर नरत्य राजस्थान से भी संबंदित है तो ये आपको अलग तरह से question जो है पो हिमाचल परदेश हिमाचल परदेश का लोग नरत्य है लंबाडी नरत्य है ये कहां का है भी या लंबाडी आंद्र परदेश आंद्र परदेश का ये लोग नरत्य है और करगा की बात करें करनाटक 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 ठीक है तो करनाटक से related है करगा तो यह आपको याद सत्रया लोक नरत्य काफी जो है एक्जाम में पूछा जाता है वो आपको याद रखना है बिहू भी असम का है बिहू बिहू भी काफी जो है फेमस है असम का नरत्य है नेक्स्ट है बिलासिनी नाट्यम और विरा नाट्यम निमलिकित में से किस राज्य से सम्मंदित है तो कहां से रिलेटेड है यह हो जाएगा आंदर प्रदेश से ठीक है चलिए इसमें इतना ही रहने देते हैं आगे है मडिपूर के निमलिकित में से किस राज्य में धोल को राज्य गति विदियो के एक भाग के रूप में प्रमुक्ता से प्रयोग किया जाता है तो इस क्वेस्टन का आंसर क्या रहेगा यह हो जाएगा आपका पुंग चॉलम पुंग चॉलम इस दा राइट आंसर ठीक है हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं question number next इसका अंसर देंगे निमलिकित में से कौन सा भारत के कतक नत्य सैली में घराना नहीं है किस कहां पर घराना नहीं है आपको बताना इलाबाद में नहीं है कतक से related घराना clear इलाबाद में नहीं है आपका बनारस में जो है बनारस में है आपका जैपुर में है राइगड में है और इन से related आप नाम लिख सकते हो जैसे बनारस से related कौन कौन से व्यक्ति जो है जुड़े होए है कभी-कभी पूछ लेता है संस्थापक बनारस घराने के कौन है संस्थापक तो ये है आप नाम हैं का पंडित राम सहाई बाकि इन से जुड़े व्यक्ती कौन-कौन है और इस घराने से रिलेटट जो व्यक्ती है आप उनके नाम भी लिख सकते है, सितारा देबी, सितारा देबी फेमस जो है ये नाम है, इस घराने से जुड़े होई हैं ये, या कमलीनी ठीक है, या फिर और आप नाम लिख सकते हैं, कमलीनी अस्ताना, पुरा नाम हिनका कमलीनी अस्थाना ठीक है या फिर नलीनी अस्थाना यह क्या है इनसे जुड़े होई है किस से बनारस गराने से राइगड की बात करें तो राइगड की है ना राजा चक्रधर सिंग संस्थापक थे संस्थापक कौन थे राजा चक्रधर सिंग इसके संस्थापक ते जैपुर घराने की बात करे जैपुर जैपुर घराना इसके जो है संस्थापक ते भानुजी महराज संस्थापक कौन थे भानुजी महराज भानुजी महराज जैपुर घराने के संस्थापक ते और बस यह याद रखना है इसमें और आप यार रख सकते हो लखनाउ घराने से रिलेटेड एक यहाँ पर उप्शन में तो नहीं है लेकिन यहाँ से भी कुश्शन बनता है लखनाउ घराना इसके संस्थापक कौन थे? हाना या इसमें इससे जुड़े व्यक्ति जैसे लच्छु माराज हो गए लच्छु माराज एक्जाम में कुश्शन आई हैं इस तरह से लच्छु माराज संभु माराज संभु माराज ठीक है और भी आप नाम दिख सकते हैं दम्यंती जोसी दम्यंती जौसी ये भी लखनों घराने से जोड़ी हुई है संबंदित है बिर्जु महराज बहुत फेमस नाम है बिर्जु महराज ये भी लखनों घराने से जो है संबंदित है तो ये आप इस चीज को याद रखना ठीक है आगे बढ़ते हैं question number next चलिए ये रहा question निमलिकित मेंसे कौन सा नत्य रूप जारकंड राज्ये से संबंदित नहीं है तो जारकंड राज्ये से संबंदित नहीं है तो ये हो जाएगा धिमसा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं question number next इरहा question number next कौन से नरत्य शैली उन महिलाओ की व्यत्था को दरसाती है जिनके जीवन साती घर से दूड चले जाते हैं कौन से नरत्य शैली है बिर्हा नरत्य सैली कहां की बिहार की भी मैं बता चुका हूँ आपको बिहार की नरत्य सैली है बिर्हा clear और कौन कौन सी है बिहार से related जटा जटिन ये भी बिहार की नत्य सहली है ठीक है पवरिया ये भी बिहार से related है समा चकवा समा चकवा बिहार से related है और एक बिदेशिया जो कि एक्जाम में भी पूछा गया है ये भी बिहार से related है ठीक है यह आपको याद रखना है पाइका पाइका जो है ओडिसा से सम्बंदित है ओडिसा हना यह याद रखेंगे अलकाप अलकाप जो है जारखंड से related है अलकाप ठीक है और यह क्या है आपका मटकी मटकी की बात करें तो मध्यपरदेष मध्य प्रदेश से संबंदित है मट्की ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कोईशन नमबर नेक्स्ट ठीक है निहंग सिक योदाओं की एक पारम परिक लड़ाई शैली गत का जिसका इस्तिमाल आत्मरक्षा के साथ खेल के लिए भी किया जाता है भारत के निमलेकित में से किस राज्य से उत्पन हुई है तो सिकों से रिलेटेड है निहंग सिक जो होते है ठीक है उन से संबंदित है तो यह आंसर हो जाएगा पंजाब क्योंकि पंजाब में ज़्यादा सिक पाए जाती है तो आप वहां से भी आईडिय लगा सकते हो तो गत का बगएरा अखाडे में खेलते हुए देखा होगा गत का लाठी बहुत सारे जो होते हैं वहाँ पर कुष्टी बगएरा तो ये सारे के सारे आप जो है वहाँ पर खेल खेले जाते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं Question next मुडिये टू किस भारती राज्य की पारंपरिक लोक नरत्य सहली है तो ये कहां की है मुडिये टू जो है ये है आपकी केरल से रिलेटेड कहां से केरल से रिलेटेड केरल की पहुत सारे लोक नरत्य सहली है जैसे मौहिनी अट्टम है मौहिनी अट्टम मौहिनी अट्टम है ओपन एक ओपन ये भी कहा किये जो है केरल की है और भी आप लिख सकते है कुड़ी अट्टम एक है कुड़ी अट्टम ये भी कहा कहा है आपका केरल से रिलेटेड है कॉल कली केरल से संबंदित है कॉल कली भी बहुत सारे हैं आप ठीक है क्रश्ण नट्टम क्रेशन नटम अधिकतर जो नटम वाले हैं न लास्ट में अटम लगे हुए वो केरल से related है तो ये जो है केरल से related है ज्यादे तर कतकली कतकली के बारे में तो आप जानती हो केरल से related है ठीक है ये आप याद रखोगी चलिक आगे बढ़ते हैं question next यह रहा question number next एलेला कराडी किस भारती राज्ये का आदिवासी नरती है तो नाम थोड़ा सा जो पढ़ने में भी थोड़ा सी जवान लड़ खड़ा रही है असा नाम लिखा हुए चलिए इसका अंसर बताना है आंसर हो जाएगा ये आपका केरल से related है कहां से केरल से related है ये वाला ठीक है चलिए आगे बढ़ते है question number हाँ चलिए ठीक है question next है ये रहा question number next देखे भगवान खंडोबा से जुड़ा वाग्ये मुर्ली नरत्ये मूल रूप से निमलेकित में से किस राज्ये से सम्मंदित है option हो जाएगा इसका A कहां से महरास्टर से related है चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें कुछ extra point बताने वाले नहीं बरना sorry यहां पर बिहार राजस्थान गुजरात के बारे में आपको बताई चुका हूँ कौन कौन से निरत्ये है और यहां पर next है राउत नाचा भारत के किस राज्य के अधिकतर आदिवाश्यों दुआरा किया जाता है निमलिकित में से कौन सा राज्य है कहां पर किया जाता है किस राज्य में अधिकतर आदिवाश्य दुआरा किया जाता है तो इसका अंसर हो जाएगा 36 गड़ राज्जिय कहां पर होता है 36 गड़ राज्जिय में question next पर आते है question number next यह रहा question next संग राई भारत के किस राज्जिय का एक लोक नत्य है संग राई संग राई कहां का लोक नत्य है तिरिवपुरा का ठीक है चलिए इसमें भी कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट नहीं है बताने के लिए आगे बढ़ते है question है युद के तमिल देवता मुरूगन की ओपचारिक पूजा के दोरान भक्तो दौरा निमलिकित में से कौन सा नरत्य किया जाता है तो यह किया जाता है कवादी अटमी कवादी अटमी ठीक है option C is the right answer आगे बढ़ते हैं question number next question number next और 50 question हम इस lecture में पूरे करेंगे निमलिकित में से कौन सा पश्चिम बंगाल का पारंपरिक नकाब पोस यानि masked dance है कौन सा है पश्चिम बंगाल का यह आपको बताना है तो यह है आपका गंभीरा इसका अंसर हो जाएगा C गंभीरा ठीक है और इसमें आप हाँ यह जो आपका गिद्धा है गिद्धा एक्जाम में पूछा गया है कहा का है पंजाब का है पंजाब का लोकन रत्ति है गिद्धा ठीक है तो यह आपको याद रखना है और जवार की बात करें यह कहां का है मध्य प्रदेश यह कहां का है मध्य प्रदेश का मध्य प्रदेश का ठीक है और यह जो है आपका कवादी कवादी कहां का है या कावडी भी इसको पढ़ते हैं ठीक है कावडी या कवादी ये है तमिल नाडू तमिल नाडू क्लियर चलिए आगे बढ़ते हैं ये रहा कुशन नेक्स्ट निमलिकित में से कौन सा निरत्य मंदिरों को समर्पित है और इसे पहले सदिर के नाम से जाना जाता था सदिर के नाम से जाना जाता था ये है भरत नाट टैम तो इसका अंसर हो जाएगा भरत नाट टैम ठीक है सदिर या दासी अटम के नाम से भी इसको जाना जाता था ये भी आप नोट करेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं question number next चलिए ओके इतना काफी ठीक है सदिरिया दासी अटम के नाम से जाना जाता था और मैंने बताया था आपको कि करनाटक संगीत से related है ये भारतना टैम कतकली वगरा है ये करनाटक संगीत से related है और ये जो भारतना टैम नाम दिया था ये जो नाम दिया था ये आप लिख सकते हैं करश्णा अयर सबसे पहले करश्णा अयर के द्वारा ये जो है नाम दिया गए था ठीक है सदिरिया नरत्य के लिए भारतना टैम सब्द का यूज़ किया था कृष्णा अयर के द्वारा चली आगे है भारत का पहला पारम परिक नरत्य कौन सा है जिसे थेटर कला के रूप में नए सीरे से तयार किया गया है और इसे देश और विदेश दोनों में व्यापक रूप से प्रदर्शित किया गया है तो यह हो जाएगा आपका भरत नाट्यम आगे बढ़ते हैं नमलेकित में से कौन सा नरत्य मैतई लोगों के वैशनब मत से जुड़ा है कौन सा है यह हो जाएगा डी देखे मनीपूर आपको अभी जो लेटेस्ट अपडिट चल रही है मनीपूर की वहाँ पर आप देख सकते हैं मैतई जो समुदाई एक समुदाई और है कूकी कूकी यह साइद तो दोनों में यहाँ पर थोड़ी सी हिंसा हो रही है तो यहाँ से भी इस तरीके से आप रिलेट कर सकते हैं करंट में जो चीजे होती है उसको आप मतलब उसके बारे में जानकरी रखना बहुत जरूरी है तो इस तरह से अगर आपको यह कूशन मिल जाता है एक्जाम में तब भी आप आंसर तक पहुश सकते हैं अगर आपको जो चीजे चल रही होती है करंट में उसके बारे में नौलिज है तो यह आंसर हो जाएगा option D question number next है यह रहा question next निमलेकित में से कौन सा नरत्य के परकार उत्तर भारत से संबंदित है तो उत्तर भारत से related है कतक यह की है यहाँ पर कतक कतक जो है उत्तर प्रदीश का है तो उत्तर भारत से related है यह बाकी आप इनके बारे में जानते है कुछी पुड़ी आंदर प्रदीश ओडिसी ओडिसा का है मौनिय टम केरल का है ठीक है चलिए आगे वड़ते है next है निमलेकित में से कौन सा युनेसको द्वारा मानिता प्राप्त नरत्य रूप है युनेसको द्वारा मानिता प्राप्त नरत्य है तो यह है काल बेलिया कहा का है राजस्थान का कहा का राजस्थान का ठीक है काल बेलिया इनके बारे में आप जानते हो भांगड़ा जो है पंजाब पंजाब का नरत्य है भांगड़ा ठीक है या गिद्धा अभी बताया था मैंने यह भी पंजाब का है गिद्धा ठीक है या दल खाई की बात करें तो यह ओडिसा का है का का ओडिसा ठीक यह आपको याद रखना आगे बढ़ते हैं चलिए इसका अंसर देना है उम्मट 8 निम्रिकित में से सोरी उम्मट 8 यहां पर डैश में किया जाने वाला एक लोग नरत्य है तो यह कहां पर यह किस चीज में किया जाने वाला है इसको आपको फिल करना है यह हो जाएगा कुर्ग ठीक है कुर्ग कुर्ग ठीक है तो इसका अंसर हो जाएगा option B और यह कहां से related है करनाटक से related करनाटक से related ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं question number next एक एक नटूव नार एक डैश नरत्य गायन आयुजित करता है तो क्या हो जाएगा इसका आंसर भरत नाट टैम हो जाएगा तो भरत नाट टैम is the right answer मीनी कोई दूव डूव दूव का एक लोक नत्य है दूव शले इसका creature आहिए यह को लावा लावा निरत्य काहा का है मीनी कोय, मीनी कोय दुएप का, ठीक, तो यह इसका अंसर हो जाएगा, और, बाकी यह जो आपके हैं, चलिए इतना ही काफी है न, ठीक है, हाँ, यह भी आप लिख सकते हैं, यह जो आपके तीनों लोग निरत्य है, यह कहा के हैं, लेसल, पत्टु, या फिर अलू यट्टू, यह कहा के हैं, यह हो जाएंगे आपके नागा लेंड, नागा लेंड, ठीक है, और मोया साई की अगर बात करें, यह भी नागा लेंड, ठीक, तो यह आपको याद रखना है, आगे बढ़ते हैं, question next है, दक्षिन मालाबार में लोग पर एक मुखोटा नरत्य है, दक्षिन मालाबार में, तो यह है आपका कुम्बत्ती कली, ठीक है, इसका अंसर हो जाएगा, option B, आगे बढ़ते हैं, question next है, निमलेकित में से किस नरत्य में महिलाओ द्वारा सिर पर जले हुए दियो के साथ प्रदर्शन किया जाता है, यानि सिर पर दिये जलाकर प्रदर्शन करती है महिलाओ, किस नरत्य में करती हैं, यह है चरी नरत्य, ठीक है, चरी नरत्य, महिलाओ द्वारा जले हुए दिये जो है सिर्पर रख करके प्रदर्शन किया जाता है तो यह हो जाएगा चरी नरत्ये ठीक है बाकी और अगर जैसे यहां पर है धनगरी या गाजा नरत्ये धनगरी यह कहां का है महारास्ट्र महरास्टर का है तमासा भी कहा का है महरास्टर का एक्जाम में पूछा गया है कोली नरत्य भी मैंने आपको बताया था पीछे कोली नरत्य बताया था ना मैंने आपको कोली, चेरी निरत्य के अगर बात करें जो इसका अंसर है यहाँ पर यह तो राजस्थान का है, ठीक है, कहां का है, राजस्थान, ओके राजस्थान का है, और कोली निरत्य कहां का था, चलिए पीछे आप देख लेना, इसको ठीक है, अभी मैं यह ध्यान में नहीं आ रहा, कहां का था, क्या लिख वाए था मैंने, आगे बढ़ते हैं, क्वेशन नंबर नेक्स्ट, एक मिनट, एक मिनट, एक ऐसा निरत्य है, जो भासन माईम और सुध निरत्य को जोड़ता है, तो यह कौन सा निरत्य है, यह आपको बताना है, यह आपको बताना है, खालिस्थान को भरना है, तो यह है कुचिपुडी, कुचिपुडी, ठीक है, option D, कुचिपुडी कहां का है, आंदर प्रदेश आंद्र प्रदेश मौहिनियत्टम तमिल नाडू सोरी केरल का है भरतना टैम तमिल नाडू तमिल नाडू ठीक है और ये कतकली कहां का है केरल का है तो यह आपको याद हो चुके होंगे उसके बाद आगे बढ़ते हैं question number next दशेरा उत्सब के दोरान किया जाने वाला वीर गासो नत्य है किस राज्य से या लोग नत्य में से एक विसेज इस्थान रखता है तो ये किस राज्य से related है finally आपको ये बताना है ठीक है तो ये है आपका करनाटक से related वीर गासो कहां से है करनाटक से related है लास्ट कुश्चन है राठवा नी घेर गुजरात की राठवा जन्जाती दुवारा डैश के अफसर पर किया जाने वाला लोक नरत्य है तो ये किया जाता है आपका होली पर ठीक है इस तरह से आपके 50 कुश्चन्स 50 कुश्चन्स जो है कम्प्लीट हो चुके हैं हना कम्प्लीट हो चुके हैं और इसी तरह से आपकी जो है क्लासेश चलती रहेंगी आगे और आपको ये पीडियेफ जो है आपको अच्छा रहेगा कि आप साथ में नौर्स बनाते हो चलो या फिर ये पीडियेफ को भी आप से रहेगी और आगे जो classes है वो आपको application में ही मिलेगी तो जल्दी से इसको join कर लेना ओके Thank you सब्सक। झाल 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 झाल